देखिए छात्र, आज मैं इस टाइप का क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। कह रहा इन सबों के इकाई के अंकों का योगफल क्या होगा। तो सबसे पहले देखिए, यह तो बहुत अधिक पावर है, देखिए अधिक पावर है तो बनाने में तो समय लगे ही लगे, लेकिन मात्र तीन सेकंड के अंदर हम इसका आंसर देखिए, चार चार आठ चार बारह होगा। इसका आंसर क्या होगा, बारह। ऐसे कैलकुलेशन करेंगे तो बहुत समय लग जाएगी। आंसर इसकी बारह होगी। कैसे हो गई? तो सबसे पहले देखिए इसके इकाई अंक कितने हैं, चार, और इकाई अंक क्या है, चार। याद रखिएगा चार पे पावर यदि विषम रहेगा, चार पे पावर यदि विषम रहेगा तो उसका इकाई अंक, तो उसका इकाई अंक जो होगा, याद रखिएगा इकाई अंक जब भी होगा वो चार ही होगा। जैसे चार पे पावर एक तो क्या हो गया चार, चार पे पावर तीन ये विषम है तो चार चौक सोलह, सोलह चौके चौंसठ। देखिए इसका इकाई अंक क्या हो रहा है, चार। चार पे पावर जैसे पाँच, पाँच रहा तो देखिए चार गुने चार गुने चार गुने चार गुने चार गुने चार, तो चार चौक सोलह चौके चौंसठ चौके दो सौ छप्पन चौके दस सौ चौबीस। तो इस बात से पता चल रहा है कि जब चार पे पावर विषम रहेगा तो उसका इकाई अंक क्या आ रहा है, देखिए विषम चार, इकाई अंक क्या आ रहा है चार। तो यहाँ पर बच्चों देखिए वही वही चीज़ होता है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा बच्चों, क्या होता है बच्चों, यहाँ पे भी देखिएगा क्या तिरसठ चौवन पे पावर एक सौ पैंसठ, तो हम इसी को देखेंगे, ये सबों को नहीं देखेंगे। यहाँ चार है, अब इस पे पावर कितना है एक सौ पैंसठ, तो एक सौ पैंसठ क्या है विषम, तो डिफिनिट है कि इसका जो इकाई अंक होगा वो क्या हो जाएगा चार जोड़। अब देखिए इकाई के अंकों का योगफल का रहा है, फिर यहाँ पे देखिए इकाई अंक क्या है चार, और इस पे पावर क्या है आठ सौ पंचानवे, आठ सौ पंचानवे क्या है विषम, तो डिफिनिट है कि इसका भी इकाई अंक क्या आ जाएगा चार जोड़। फिर देखिएगा यहाँ पे सात सौ चौवन है तो इस पर पावर कितना है एक हज़ार तीन, तो तीन क्या है आपका विषम, इसलिए डिफिनिट है कि इसका भी इकाई अंक क्या है चार, तो चार चार आठ चार बारह, अर्थात इन सबों के इकाई अंकों का योगफल कितना हो जाएगा बारह। अब मैं एक सम के आधार पर बता रहा हूँ और फिर क्वेश्चन दूंगा आप लोगों को बनाने के लिए, बना के आंसर कमेंट करेंगे, ठीक है ना। चलिए देखिए छात्र, मैं दूसरा क्वेश्चन ले चुका हूँ। क्या कर रहा है, पैंतीस चौबीस टू दी पावर छः, चौवन चौबीस टू दी पावर दो, दस दो सौ चौबीस पे पावर बारह के इकाई के अंकों का योगफल क्या होगा। तो मैं अभी केवल चार का बताऊं तो देखिए इसमें इकाई अंक क्या है चार। याद रखिएगा यदि इकाई अंक चार पे पावर यदि सम रहे, चार पे पावर सम रहे तो उसका इकाई अंक जो होता है छः होता है। इकाई अंक क्या होता है, इकाई अंक जो होता है छः होता है। इकाई अंक क्या होता है छः। जैसे देखिए चार का स्क्वायर तो चार चौके सोलह, इकाई अंक क्या हो गया छः। चार पे पावर जैसे मान लीजिएगा चार रहेगा तो चार गुना चार गुना चार गुना चार, देखिए चार चौक सोलह, सोलह चौके चौंसठ, चौके दो सौ छप्पन, तो इसका मतलब इकाई अंक क्या रहा छः। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, यदि चार पे पावर सम रहेगा तो उसका इकाई अंक डिफरेंट है, वो क्या होगा छः होगा। ये सभी क्वेश्चन बनाने में बहुत समय लगते हैं, लेकिन इस ट्रिक के आधार से मात्र तीन सेकंड चार सेकंड लगेंगे।
तो अब देखिए यहाँ पे पैंतीस सौ चौबीस पे पावर छः, छः सम संख्या है, तो यहाँ पे क्या है चार, तो बस यही सी को देखेंगे, इधर वाले को नहीं देखेंगे। तो डिफरेंट है, इसका, इसका इकाई अंक जो हो जाएगा वो छः हो जाएगा। देखिए यहाँ पे भी चार का स्क्वायर है अंतिम में, अंतिम वाले को देखेंगे, डिफरेंट है, इसका भी मान छः हो जाएगा। और यहाँ पे भी देखिए चार पे पावर बारह है, यानी अंतिम अंक देखेंगे तो बारह क्या है, सम है, तो ये छः। तो अब देखिए छः छः बारह छः अठारह, अठारह आंसर हो गया। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आप लोग के SSC हुए, रेलवे हुए, ग्रुप SSC सी सी जी एल हुआ, सी एच एस एल हुआ, आदि सभी एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछते हैं। तो आप डिफरेंट है कि इस प्रकार के क्वेश्चंस को आप दो से तीन सेकंड में डील कर लेंगे। अब मैं आप लोग को क्वेश्चन दे देता हूँ, आप लोग बना करके मुझे कमेंट में आंसर लिखेंगे। चलिए छात्र, मैं तीन क्वेश्चंस आप लोगों को दिया हूँ, आप इसके आंसर्स को कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ये तीनों अच्छी तरीके से देख करके। और इस प्रकार का क्वेश्चन आप लोग जो भी कंपटीशन एग्जाम में आए होंगे उन सबों को डील करेंगे। मैं आप लोगों के बीच रेगुलर इस प्रकार का वीडियो लेकर के आते रहूँगा और इस प्रकार के वीडियो को प्राप्त करते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएंगे। Thanks for watching.